नमस्कार, मैं ज्योत्सना स्वागत करती हूँ आप सभी का दोस्तों आपके अपने चैनल Bindaas Planting में। दोस्तों आज मैं फिर से हाजिर हूँ आपके लिए बेहद ही आकर्षक और खूबसूरत फोलिएज हाउस प्लांट लेकर। दोस्तों ऐसे तो कई हाउस प्लांट हैं जो विशेष रूप से उनके आकर्षक रूप और खूबसूरत पत्तियों के लिए घरों में लगाया जाता है। ऐसे ही एक प्लांट के बारे में आज मैं बात करूंगी जिसका नाम है Calathea ornata। Calathea के बहुत सारे वैरायटी होते हैं दोस्तों, लगभग सौ से भी ज़्यादा। उसमें यह एक Calathea ornata है। इसको पिन स्ट्राइप प्लांट भी बोलते हैं और प्रेयर प्लांट के नाम से भी जाना जाता है। और ये बहुत ही खूबसूरत अलग-अलग पत्तों में आता है और हर पत्ते में कुछ अलग आपको डिज़ाइन देखने को मिलेगा जो एक अद्भुत खूबसूरती से नवाजा रहता है। बहुत खूबसूरत लगता है दोस्तों। तो आप कोई भी Calathea प्लांट ले सकते हैं और मैं आज इस Calathea ornata के बारे में पूरी जानकारी देने की कोशिश करूंगी दोस्तों। हमें उम्मीद है आपके लिए काफ़ी हेल्पफुल होगा। आप भी इसको इंडोर प्लांट के रूप में लगा सकते हैं। लेकिन उससे पहले आप सभी से रिक्वेस्ट करना चाहूँगी कि यदि हमारा वीडियो आप पहली बार देख रहे हैं तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें और जो बेल वाली बटन है दोस्तों उसको ज़रूर प्रेस करें ताकि आने वाला वीडियो का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके। तो चलिए दोस्तों सबसे पहले बात करते हैं इस प्लांट की कि इसको कहाँ पे प्लेस कर सकते हैं आप। यूँ तो ये अमेरिका साउथ का, मिडिल का ये बहुत अच्छा घने जंगलों में ग्रो होने वाला प्लांट है दोस्तों, जो बड़े-बड़े पेड़ों के नीचे ग्रो होता है और बहुत अच्छे से सरवाइव करता है। लेकिन अब इसके खूबसूरत पत्तों की वजह से लोग अपने घरों में लगाने लगे हैं और पूरे देश में और विदेश में सभी जगह ये इंडोर प्लांट के रूप में जाना जाता है और बहुत खूबसूरत भी लगता है क्योंकि इसको बहुत ज़्यादा केयर की ज़रूरत नहीं है। बस कुछ बातों का ख्याल रखिएगा तो आपके साथ सालों साल ये प्लांट चलने वाला है। ये पेरेनियल प्लांट है दोस्तों। सबसे पहले बात करते हैं दोस्तों पॉट सिलेक्शन की कि कौन सा पॉट आपके लिए बेहतर होगा इस प्लांट को लगाने के लिए। तो अपने चॉइस के अनुसार आप कोई भी पॉट ले सकते हैं दोस्तों। आप सेरामिक पॉट ले सकते हैं, प्लास्टिक पॉट ले सकते हैं, सीमेंट का गमला ले सकते हैं या मिट्टी का है वो भी ले सकते हैं। आप छोटे से छोटे पॉट में भी लगा सकते हैं। ये हैंगिंग पॉट में भी लगाया जाता है, बहुत अच्छा चलता है। तो आप अपने चॉइस के अनुसार कोई भी पॉट ले सकते हैं। लेकिन एक बात खास ध्यान देने वाली है दोस्तों कि जो ड्रेनेज होल पॉट का होना चाहिए वो बहुत ही अच्छा होना चाहिए, तभी ये आपका प्लांट सरवाइव कर पाएगा, वरना ये सौगी रहेगा इसका मिट्टी तो सरवाइव नहीं कर पाएगा। इस बात का खास ख्याल रखना है कि जो गमले का होल हो वो बहुत अच्छा हो ताकि ड्रेनेज होल उसका बहुत अच्छे से पानी निकल सके।
अब नेक्स्ट जो बात है दोस्तों, इसकी सॉइल मिक्स की, जो सबसे ज़्यादा किसी भी प्लांट के लिए इम्पोर्टेंट है, क्योंकि उसी में आपका ग्रोथ होता है प्लांट का और उसी में सारा न्यूट्रिशन आपको मिलता है प्लांट को तो उसको ख़ास रूप से आपको तैयार करना है। और जैसा कि मैंने बताया कि ये घने जंगलों में पेड़ के नीचे पाया जाने वाला प्लांट है तो इसको बहुत ज़्यादा मतलब जो लीफ मोड होता है उसकी ज़रूरत होती है और उसमें बहुत अच्छे से सर्वाइव करता है फ्रेंड्स। तो हमें भी मिट्टी उसी तरह से बनानी है। तो इसमें मैंने जो लिया है उसमें लिया है forty percent normal leaf mould और ट्वेंटी परसेंट सैंड और ट्वेंटी परसेंट कंपोस्ट। आप कंपोस्ट कोई भी ले सकते हैं और साथ में ट्वेंटी परसेंट ही आपको नॉर्मल गार्डन सॉइल लेना है। तो इस तरह आपको मिला लेना है। अगर लीफ मोड नहीं है तो आप कोकोपीट या पीट मॉस भी आप ले सकते हैं और बहुत अच्छे से इस तरह आपका पॉटिंग सॉइल मिक्स हो जाएगा। और साथ में नीम खली या फंगीसाइड जो भी आपके पास अवेलेबल हो उसको एक चम्मच फंगीसाइड और दो चम्मच नीम खली इस तरह पॉटिंग मिक्स में मिला के आप इसका पॉटिंग मिक्स तैयार कीजिए और बहुत ही अच्छा से सॉफ्ट और भुरभुरा तैयार होगा। और इसमें अगर आपके पास लीफ मोड नहीं है तो राइस हस्क भी मिला सकते हैं दोस्तों। मैंने इतने सारे ऑप्शन दे दिए हैं, आप कुछ भी मिला सकते हैं। देखिए इस तरह मैंने मिलाया है और काफ़ी अच्छा ये सॉफ्ट और भुरभुरा है, ताकि इसका जो रूट हो बहुत अच्छे से ग्रोथ हो और नया जो इसमें से निकलता है बेबी पफ, तो उस तरह से आपको नया नया जब सॉफ्ट रहेगा मिट्टी, इस तरह छोटे छोटे नए नए पफ्स निकलते रहते हैं और आपका पूरा गमला कवर कर लेता है इस तरह। फ्रेंड्स ये देखिए इस तरह छोटे छोटे ये निकल रहे हैं। तो इस तरह आपको सॉफ्ट और भुरभुरी मिट्टी बनानी है, इस बात का खास ख्याल रखना है। तो इस तरह आप मिट्टी बनाएंगे तो ये Calathea ORNATA है बहुत अच्छे से सर्वाइव करेगा और आपके साथ ये सालों साल चलेगा। नेक्स्ट बात करते हैं दोस्तों इसकी पानी रिक्वायरमेंट की, कि पानी इसको कितना चाहिए। तो गर्मी के दिन में दोस्तों खास ख्याल रखना है कि इसके पत्तों पे भी आपको स्प्रे करना है और गमले में भी मिट्टी में भी आपको पानी डालना है। लेकिन इस बात का खास ख्याल रखना चाहिए कि मिट्टी सिर्फ मॉइस्ट रहे, आपको बहुत ज़्यादा सौगी नहीं रखना है। जैसा कि आप मेरे गमले में देख सकते हैं, आपको मिट्टी एकदम सौगी नहीं दिखेगा, एकदम भुरभुरा है। आप देख रहे हो, ऐसे मैंने मुट्ठी बांधने की कोशिश की और इस तरह खोला तो ये देखिए ये पूरा ये है। फिर इसको डालने के बाद मैं इस तरह सिंपल हाथ झाड़ दूंगी तो कुछ भी नहीं चिपकेगा। तो इस बात का खास ख्याल रखना है कि मिट्टी को सौगी नहीं करना है, आपको गीला नहीं करना है, नॉर्मल मॉइस्ट रखना है, तो ये बहुत अच्छे से प्लांट चलेगा आपका। और पत्तों पे मैंने बताया कि ये स्प्रे करना है गर्मी में, आप सुबह शाम दोनों टाइम कीजिएगा तो बहुत अच्छा इसका रहेगा।
और नॉर्मल ठंडे के दिनों में इसको ज़्यादा पानी की ज़रूरत नहीं है। आप सिंपल चेक करके वाटर दीजिएगा कि ऊपर का टॉप लेयर आपका हल्का ड्राई हो जाए, तभी इसको पानी देना है। और नॉर्मल डे में जैसे आपका रेनी सीज़न है, उस समय तो आपको पानी डालने की ज़रूरत ही नहीं है। जो आपका इन्वायरमेंट से मॉइस्चर इसको मिलेगा, उसी में ये बहुत अच्छे से ग्रोथ करता है और थोड़े बहुत बारिश की पानी पड़ गई तो उसके लिए काफ़ी है। और इस, मैं बार बार यही बात बोल रही हूँ दोस्तों कि इसको बस मिट्टी का आपको ख्याल रखना है कि मॉइस्ट रहे। बहुत ज़्यादा ड्राई हो जाएगा तो भी आपका ये प्लांट मर सकता है। तो इस बारे में खास ख्याल रखिएगा कि पानी इसको चेक करते हुए सॉइल को आपको देना है। अब जो नेक्स्ट बात है दोस्तों, ये है सनलाइट की। तो इसको सनलाइट बिल्कुल नहीं चाहिए, वो भी डायरेक्ट। इनडायरेक्ट सनलाइट में बहुत अच्छा सर्वाइव करता है और बहुत अच्छे से ग्रोथ करेगा, इसीलिए इसको कंप्लीट इंडोर प्लांट बोला जाता है। इसको हल्का सा भी डायरेक्ट सनलाइट बिल्कुल नहीं चाहिए। तो आप इसको इंडोर रखिए और यदि बाहर आप रख रहे हैं टेरेस पे तो इस बात का खास ख्याल रखिएगा कि इसके ऊपर शेड हो या बड़े पेड़ के नीचे आप ग्राउंड में लगा रखे हैं तो बड़े पेड़ों के नीचे ये हो तो बहुत अच्छा से चलता है। इसमें डायरेक्ट सनलाइट पड़ेगा तो इसके जो लीफ हैं वो बर्न हो जाते हैं फ्रेंड्स। इस तरह मतलब मेरे में अभी नहीं है, लेकिन आपको साइड में आपको दिखेगा काला काला सा हो जाएगा जलने टाइप का। तो इस बात का ध्यान रखिएगा कि एकदम से सनलाइट इस पर डायरेक्ट नहीं पड़े। ठंडी की बात करें दोस्तों तो ठंडी में अगर एक आध घंटे अर्ली मॉर्निंग का, सुबह छः बजे का धूप इसमें पाँच से छः बजे वाली जो एकदम अर्ली मॉर्निंग का होता है ये लग जाए सुबह में तो कोई बात नहीं है, चलेगा, बहुत अच्छा इसके लिए होता है। वरना अदर डे में मतलब किसी भी सीजन में इसको डायरेक्ट सनलाइट बिल्कुल नहीं चाहिए। तो आप इसको लिविंग रूम में, बेडरूम में, जहाँ विंडो साइड हो वहाँ पे आप इसको लगा सकते हैं। सिर्फ सिंपल जहाँ ब्राइट सनलाइट इसको मिले, छन के जो धूप आती है बस उतना मिले, इसके लिए सफिशियंट है और वो बहुत ज़्यादा हैप्पी होता है ये प्लांट। और आप देख रहे हैं इसका कितना खूबसूरत फोलिएज है, तो इसके लिए इसको ब्राइट सनलाइट सिर्फ चाहिए। किसी भी तरह से मैं बार बार बोल रही हूँ कि डायरेक्ट सनलाइट बिल्कुल नहीं दीजिएगा। ये देखिए मेरा इधर साइड से ये बर्न हो रहा है, गलती से भी मतलब थोड़ा सा सनलाइट लग जाता है तो बहुत ही सेंसिटिव प्लांट है दोस्तों, जल्दी एकदम बर्न होने लगता है। और इस तरह आप सनलाइट का ख्याल रखिएगा तो आपके साथ ये Calathea ORNATA बहुत सालों तक आपका चलते रहेगा। और अब थोड़ा बात कर लेते हैं दोस्तों इसकी प्रोपगेशन से कि एक प्लांट से कई प्लांट आप किस तरह इसको बना सकते हैं। तो बहुत ही इजी है दोस्तों। इसके नीचे से वो पफ निकलते हैं जैसा कि मैंने पहले बताया है। तो आपको कुछ नहीं करना है, जब आपका गमला पूरी तरह भर जाए, आपको लगे कि पूरा ये रूट बाउंड हो चुका है, तो बस आपको निकाल के सिंपल आपको डिवाइड कर देना है। इस तरह जहाँ से भी आप डिवाइड कर दीजिए, दो स्टेम को तीन स्टेम को लेके ऐसे डिवाइड कर दीजिए और अलग अलग गमले में लगा सकते हैं, बहुत अच्छे से ये चल जाएगा। इसके नीचे राइजोम बनता है दोस्तों, आलू की तरह छोटे छोटे इस तरह, तो आप उसको ऐसे अलग कर सकते हैं, रूट के साथ ही वो बनता है, तो अलग करके आप दूसरे गमले में लगा दीजिएगा, बहुत अच्छा से आपका एक न्यू प्लांट ग्रो हो जाएगा। तो इस तरह आप प्रोपोगेशन भी बहुत इजी मेथड से कर सकते हैं, बहुत आराम से हो जाता है।
और डेकोरेटिव प्लांट के रूप में तो आप देख ही रहे हैं कितना खूबसूरत है इसके जो भी आप वैरायटी लीजिएगा, इसका मतलब जो लीफ होता है बहुत ही खूबसूरत और आकर्षक होता है फ्रेंड्स। तो इस तरह आप अपने घरों में इसको इंडोर प्लांट के, कंप्लीट इंडोर प्लांट के रूप में लगा सकते हैं। अब बात करते हैं दोस्तों पेस्ट अटैक की। तो ऐसे तो जनरली मैंने नहीं देखा कि किसी तरह का पेस्ट अटैक होता है, लेकिन जैसे ही सीजन चेंज होता है तो उस समय हल्की फुल्की आपका ये पत्तों के पीछे मिलीबग या कुछ ऐसा जो न्यू लीफ निकलते हैं ऐसा हो सकता है। तो अगर हल्का फुल्का दिखाई पड़े तो आप इसको ऐसे करके कपड़े से कॉटन कपड़ा लेकर इसको वाइप कर सकते हैं, या फिर नॉर्मल डिश वॉश जो है और नीम ऑयल का स्प्रे आप इस पर करके साफ करके धो सकते हैं। इसको बहुत अच्छे से मतलब स्प्रे बॉटल से खूब अच्छा से स्प्रे कर दीजिए। उसके बाद थोड़ी देर के बाद, दो घंटे एक घंटे के बाद इसको पूरा फोर्स वाटर से धो दीजिए। जो भी आपको हल्का फुल्का लगेगा वो पूरी तरह से ये निकल जाएगा। तो इस तरह आप पेस्ट का ख्याल रख सकते हैं। और जब बहुत ज़्यादा यदि आपके प्लांट में लग गया हो तो आप इसका लीफ को भी कट करके हटा सकते हैं और नीचे से नया लीफ ग्रो हो जाएगा। इसके लिए चिंता की बात नहीं है दोस्तों कि बहुत ज़्यादा लग गया है तो क्या करना है। सिंपल आप लीफ को कट कर दीजिए। ज़्यादा, बहुत ज़्यादा अगर रिमूव करने लायक नहीं है तो कट कर दीजिए, आपका न्यू लीफ अंदर से ग्रो हो जाएगा। तो इस तरह आप पेस्ट अटैक का ख्याल रख सकते हैं। अब बात करते हैं दोस्तों इसकी फर्टिलाइज़र की, जो सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट है आपका प्लांट का हेल्दी ग्रोथ के लिए। तो फर्टिलाइज़र इसको पंद्रह दिन में एक बार लिक्विड फर्टिलाइज़र डालिए, काउडंग टी बना के या नॉर्मल जो वर्मी कंपोस्ट होता है उसको इस तरह आप पंद्रह दिन में डालिए, या फिर एक महीने में एक मुट्ठी नॉर्मल वर्मी कंपोस्ट या काउडंग कंपोस्ट या होममेड कंपोस्ट वो आप इसको डाल सकते हैं। और जो डोरमेंसी पीरियड होता है, बहुत ज़्यादा ठंडा जब टेम्परेचर पंद्रह से आपका नीचे चला जाता है तो उस समय इसका ग्रोथ थोड़ा रुक जाता है, लेकिन आपका हल्का हल्का ग्रोथ करता ही रहेगा। तो उस समय किसी भी तरह का कोई फर्टिलाइज़र डालने की ज़रूरत नहीं होती है फ्रेंड्स। जब थोड़ा सा वार्मर टेम्परेचर होता है, जैसे जनवरी के लास्ट से शुरू हो जाता है, उस समय से इसका ग्रोथ शुरू हो जाता है। और अभी रेनी सीजन में या फिर रेनी पूरा ख़त्म हो जाता है, आपका ये इसका ग्रोइंग सीजन आपका नवंबर तक देखने को मिलेगा, बहुत अच्छे से इसका ग्रोथ होता है। तो इस पीरियड के दौरान आप एक मुट्ठी वर्मी कंपोस्ट हर महीने आप डालिए और लिक्विड फर्टिलाइज़र पंद्रह दिन में, जैसा कि मैं पहले भी बताई हूँ कि आप प्लांट में डाल सकते हैं। मैं कई सारे लिक्विड फर्टिलाइज़र का वीडियो मैं डाल चुकी हूँ, मैं लिंक डाल दूँगी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, तो वहाँ से आप देख सकते हैं। तो उस तरह आप लिक्विड फर्टिलाइज़र इंडोर प्लांट्स में डाल सकते हैं, ये बहुत अच्छे से सर्वाइव करेगा। जब बहुत ज़्यादा हार्श टेम्परेचर होता है दोस्तों, बस उस समय आपको खास ख्याल रखना है कि इसको गर्म लू जिसको बोलते हैं ड्राई एयर से थोड़ा बचाना है। तो इस ये तो कंप्लीट इंडोर प्लांट मैं बार बार बोल रही हूँ है ही, तो आप इंडोर ही रखने की कोशिश करें, बाहर निकालने की ज़रूरत इसको बिल्कुल नहीं है। तो दोस्तों जो हमारे फ्रेंड्स इंडोर प्लांट के शौकीन हैं उनके लिए ये Calathea ORNATA बहुत ही खूबसूरत प्लांट है, वो अपने घरों में लगा सकते हैं और डेकोरेट कर सकते हैं अपने घर को।
Calathea ornata एक बहुत ही बेस्ट एयर प्यूरीफायर प्लांट है दोस्तों। तो यह आप अपने घरों के अंदर ज़रूर लगाएँ और अपने घरों को सजाएँ। तो इस तरह हमें उम्मीद है आपको मैंने जो भी जानकारी दी आपके लिए काफ़ी उपयोगी साबित होगी। और पसंद आए तो प्लीज़ हमारे वीडियो को ज़रूर लाइक कीजिएगा और हमारे चैनल को आपने सब्सक्राइब तो कर ही लिया होगा दोस्तों। तो आज के लिए इतनी ही इन्फॉर्मेशन थी। फिर मिलते हैं अगले वीडियो में कुछ नए प्लांट के साथ, कुछ नई जानकारी के साथ। तब तक हमारा वीडियो यूँ ही देखते रहिए। नमस्कार।